banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के संग्रामपुर गांव स्थित धोबिया बांध के समीप स्थित पोखर में बोरे में बंद एक महिला की सिरकटी शव मिलने से जहां एक तरफ क्षेत्र में सनसनी फैल गई, वहीं दूसरी तरफ सोमवार की अहले सुबह उसी पोखर से महिला का कटा हुआ सिर, दोनों हाथ एवं दोनों पैर बरामद होने से लोगों को आश्चर्यचकित होने पर मजबूर कर दिया। मिली जानकारी के अनुसार सोमवार की अहले सुबह खेतों में कार्य करने जा रहे मजदूरों की नजर पोखर की ओर पड़ी। पोखर में कुछ तैरती हुई चीजों को देखकर ग्रामीण उत्सुकतावश नजदीक जाकर देखा तो मृत महिला का सिर, पैर व दोनों हाथ था। धीरे धीरे यह सूचना आस पड़ोस के ग्रामीण क्षेत्रों में फैल गई और देखते ही देखते पोखर के समीप ग्रामीणों की भीड़ उमड़ गई। वहीं मामले की सूचना मिलते ही amarpur थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव पुलिस बलों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर महिला के कटे अंगों को जब्त करते हुए पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। बताते चले, रविवार की अहले सुबह संग्रामपुर धोबिया बांध के समीप एक महिला की सिरकटी लाश बरामद हुई थी। वहीं सोमवार के दिन महिला का सिर, पैर एवं कटे हुए दोनों हाथ बरामद होने से पुलिस की परेशानी बढ़ गई है। हालांकि सबकी शिनाख्त नहीं हो पाई है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया, मामले की हर पहलू की बारीकी से जांच की जा रही है। बहुत जल्द महिला के हत्यारोपी सलाखों के पीछे होंगे। मौके पर उन्होंने आम लोगों से पुलिस की मदद करने की अपील की ताकि अविलंब महिला की हुई नृशंस हत्या का पर्दाफाश हो सके और हत्यारोपी को सजा मिल सके। banka जिला के Rajoun प्रखंड अंतर्गत मझघाय गांव में बिजली की तार की चपेट में आने से एक व्यक्ति बुरी तरह जख्मी हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार मझघाय निवासी सच्चिदानंद सिंह का पुत्र 50 वर्षीय इंद्रसेन सिंह मोटर स्टार्ट करने के क्रम में नंगे तार की चपेट में आने से बुरी तरह जख्मी हो गया, जिसके बाद परिजनों के द्वारा आनन फानन में Rajoun स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां डॉक्टर द्वारा उपचार किया गया। फिलहाल उसकी स्थिति गंभीर बनी हुई है। banka जिला के Rajoun प्रखंड अंतर्गत सकहारा गांव स्थित बेलदारी टोला में गैस सिलेंडर ब्लास्ट से चार घर जलकर राख हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार सकहारा निवासी सीतर मंडल के घर में खाना बनाते समय अचानक गैस सिलेंडर फटने से पूरे घर में आग लग गई। सिलेंडर फटते ही परिवार के सभी लोग वहां से भाग गए, जिसके बाद देखते ही देखते गुलशन मंडल, बटन व मुकेश मंडल का घर भी आग की चपेट में आ गया, जिसके बाद सभी घरों से बाहर निकले। गांव में अफरा तफरी का माहौल होने लगा। जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक आग की लपटों ने चार घरों को जलाकर राख कर दिया। हालांकि घटना में कोई हताहत नहीं हुआ, लेकिन करीब एक लाख से अधिक संपत्ति जलने का आकलन लगाया जा रहा है। इसी दौरान आग बुझाने के क्रम में गांव के ही राजेश चौधरी का पैर भी कट गया, जो बुरी तरह जख्मी हो गया, जिसका उपचार निजी स्वास्थ्य केंद्र पर चल रहा है। पैक्स अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह ने घटना से संबंधित सूचना सीओ एवं बीडीओ को दिया। इस संदर्भ में सीओ नीलेश कुमार चौरसिया ने बताया कि राजस्व कर्मचारी को भेजकर जांचोपरांत आपदा कोष राहत सामग्री उपलब्ध करा दी जाएगी।